क्वेश कर नहीं अफोट सब करने वाले हैं किर से पूंहें यह कु नियुक् में थो यह पनी ड्रोइंग फैस लग्ले बशना एब हैं और समुरा देखैंज समुर्ड फैस्य आई चाना में श्कोर स्वाच थेले माें सबस्कार बाता है जो क्वेश को इस वाले वीडियो में हम उन तीनों चीज़ को कवर करने वाले हैं तो आज के इस वाले वीडियो में हम उसी ड्राइंग को पुरा का पुरा फिनिश कर देंगे तो चालिए देखते हैं और यहां पर हमारे यहां अब पार्शन में लेफ्लन से विडिक दिखा देता हूँ जिसको हमें कोौन करना है यां पर शूज और पैर्ट और हैंड को में हमें करना है तो आप देख लिजिए कैसे मैं यह देख रहा हूँ और उसके बाद हम ट्रो करना स्टार्ट करेंगे थोड़ी देर में तो आप देखिए हम कैसे कहते हैं और उसके पहले पहले हमारे वीडियो पर न्यू आए वाद वीडियो को लाइक करें और चैनल पर भी पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्स पर में अयुकि में पर करते है दूसके आप तो अभी मैंने यहाँ पेच्पी पेंसिल से शीडिंग कर लिया हैंड में तो अभी हम यह यूजिंग वह पेंटिंग ब्रस इसको ब्लाइंड भी कर लिया है इसी के साथ-साथ मैं यहां पे हर्का कॉटर का भी यूज कर रहा हूँ ताकि वह ज्यादा डार्क नहों और में जैसे रफ्रेंस पोडे में देख रहे हैं वैसा रहने दे तो आप देखिए और कैसा लगता है वह कमेंट मे तो आप देखिए और जो आपको अच्छा लगे वो कॉमेंट में बता के जाना तो यहां पर मैंने एक हैंड को कॉम्पलिट कर रहा है तो यहां पर हम इसी ही तरह किसे दूसरे हैंड में भी ग्रीड को एलिस करके उसके अंदर फेसे शेडिंग करके वही टेकनिक से हम इसको भी शेड कर लेंगे ताकि हमारे रेफरेंस पिक से यह मिल जाए तो अभी यह मैं भी वही टेकनिक का यूज कर रहा हूं इसमें भी आप देख सकते हो कि मारे हाँ झाल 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 जाल तो अब हमने नीचे के यह पैंट में भी जो यहाप ग्रेड हमने ड्रो की थी उसको भी हम ने यहाप एरेस कर लिया है तो अब हम इसके अंदर भी शेडिंग स्टार्ट करेंगे लेकिन इसके अंदर में एच भी का यूजने करूंगा पहले मैं तू भी से इसमें हलके हैंड से शेड कर रहा हूँ फिर हम ग्रेड को अपग्रेड करके जाएंगे ताकि वह डार्क लेयर हमें मिल सके जो में रेफरेंस पोड़ों में चाहिए तो आप दे इस लेयर में हमेशा स्मूथ शेडिंग है चाहिए तो यहां पर मैं ऐसे कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो मैं कैसे कर रहा हूँ आप देख सकते हैं तो यहां पर अब हमें फॉर भी पेंसे मेरा मतलब इट भी पैंसिल का यूज कर रहा हूँ हलके हैंसे ताकि यह ज्यादा डार्क ना हो एक बार में यहां पर हमें लेयर बाइले शेडिंग कर नहीं है इसलिए तो आप देखिए हमें एट भी पेंसिल से कैसे हां के हैंसे यहां पर शेडिंग कर रहा हूँ इसके बाद हम इसको भी ब्लाइंड कर देंगे अजय कर दो एक बार्क जाए दार्क पर देखिए रहाँ झाल के बार्क बार्क पर दो एक बार्क एँःक रहा हमें अबस्तू झाल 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 झाल